हेलो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ सभी अच्छे होंगे और मैं मनीष शर्मा दोस्तों आपका स्वागत करता हूँ एग्जाम आइडिया 51 में दोस्तों। और आज हम बात करने वाले हैं यहाँ पर ALPHANUMERIC SERIES पर दोस्तों, ठीक है। और ऐसे क्वेश्चन हमें दोस्तों कई बार देखे, देखने को मिलते हैं बैंकिंग के एग्जाम में, ठीक है। और बहुत से स्टूडेंट्स मुझसे बोलते भी हैं कि सर कि ऐसे क्वेश्चंस मैं क्लियर नहीं कर पाता हूँ, उनको समझ में नहीं आता सर क्वेश्चंस कैसे करने हैं, ठीक है दोस्तों। तो ऐसे क्वेश्चंस को कैसे किया जाएगा आज इसी मेथड को हम समझेंगे, ठीक है। और जितनी भी समस्याएँ होती हैं, जितनी भी प्रॉब्लम्स आपको इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने में होती हैं, वो सब दोस्तों इस वीडियो के बाद खत्म हो जाएंगी। तो बिल्कुल ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा। और जिन दोस्तों ने अब तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe and share and like जरूर कर दीजिएगा आप सभी, ओके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखेंगे यहाँ पर कुछ आपको इस तरह से नंबर्स मिलेंगे दोस्तों, ठीक है। देखेंगे यहाँ पर कुछ नंबर्स मिल रहे हैं आपको कि पहला नंबर कह रहा है नौ सौ बहत्तर, नौ सौ अड़तीस, आठ सौ पंचानवे, आठ सौ तिरसठ, नौ और छः सौ बानवे, पाँच सौ छत्तीस। इस प्रकार से आपको नंबर लिख के दे देगा एग्जाम में, ठीक है। एज अ सीरीज टाइप का आपको देखे, आपको दिख रहा होगा सीरीज टाइप का नंबर लिखा हुआ है, इसीलिए इसका नाम क्या है, ALPHANUMERIC SERIES, ठीक है ना। न्यूमेरिक सीरीज के तरह से क्वेश्चंस आते हैं। अब इसी में ही आपसे क्वेश्चंस पूछेगा। और दोस्तों फाइव क्वेश्चंस आते हैं, याद रखिएगा फाइव क्वेश्चन पूछता है बैंक के एग्जाम में। और ये बैंक के कोई भी आप एग्जाम बैंक का लेंगे आप, ठीक है, चाहे मैं बात कर लूँ IBPS का, या फिर दोस्तों बात कर लूँ मैं SBI का, या फिर बात कर लूँ मैं दोस्तों RRB रूरल बैंक्स के, हर बैंक के प्री में दोस्तों इनके क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। और पांच क्वेश्चन मतलब पांच मार्क्स, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है। तो देखिए अब कुछ क्वेश्चन कैसे पूछेगा आपसे। देखिए आप, आप सभी को पता है कि जब भी कोई एक नंबर बनाए लिखा जाता है तो उन नंबर्स में जो जो डिजिट्स होती हैं दोस्तों <clears throat> वो कैसी होती है, इवन भी होती है और ऑड भी होती है, याद रखिएगा। सम और विषम दोनों होती हैं। और देखिएगा क्वेश्चन में हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है, क्योंकि जो हमारे हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स हैं उनको भी प्रॉब्लम ना हो और हमारे जो इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स हैं उनको तो ऑलरेडी प्रॉब्लम होती ही नहीं है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है क्या क्वेश्चन इस प्रकार से है, if the sum of the first and the last digit. यहाँ पे कह रहा है कि जो आपको नंबर्स लिख दिए गए हैं हर नंबर का जो पहला और लास्ट जो डिजिट है, आगे देखेंगे of a number is even, then change the middle digit of number eight. <clears throat> Okay, change the middle digit of number eight. कहने का मतलब कह रहा है क्या कि अगर कोई भी आपको नंबर दिखता है उसका पहला और अंतिम मतलब पहला और लास्ट डिजिट अगर सम है तो जो मिड वाली वैल्यू है दोस्तों, जो मिड वाली वैल्यू है उसको किससे किससे रिप्लेस कर देंगे, किससे इंटरचेंज कर देंगे, ठीक है, वो किससे करेंगे, नंबर एट से, याद रखिएगा। मतलब उसके प्लेस पर दोस्तों क्या आ जाएगा, नंबर एट आ जाएगा। क्लियर है। देन इसके बाद देखिएगा and if the sum of the first and the last digit of a number is odd, ठीक है। अब यहां पर उसे कंडीशन क्या लगा दी है दोस्तों, ध्यान से क्वेश्चन पढ़िएगा एकदम। लिखा है क्या, इफ द सम, सम मतलब दोस्तों क्या हो जाएगा, ऐड, ओके, ठीक है। And last digit of a number is odd, अगर पहला और अंतिम, जो पहला जो पहला हमारा डिजिट है ये और इसको आपस में इनको ऐड करने पर अगर हमें जिनका जो रिजल्ट मिलता है, जो टोटल करने पे हमारे पास जो रिजल्ट मिलता है दोस्तों, अगर वो मिलता है कैसा, ऑड, क्या मिलता है, odd, then interchange the first and the last digit. तो पहली और अंतिम जो आपकी जो है डिजिट उसको क्या कर देंगे दोस्तों, आपस में हम ऐड कर, इंटरचेंज कर देंगे। क्या कर देंगे, इंटरचेंज कर देंगे। Then which of the following numbers thus form will be lowest, तो हमें बताना है तो निम्नलिखित संख्याओं में से सबसे कम कौन सी होगी। ठीक है, हिंदी में जैसे लिखा है कि देखिए संख्या में पहले और अंतिम अंकों का योग सम हो, ठीक है, तो संख्या के मध्य अंक को क्या कर लेंगे दोस्त, एट में बदल देंगे। देन यदि किसी संख्या के पहले और अंतिम का योग विषम हो तो पहले और अंतिम अंक को आपस में क्या दोस्तों कर देंगे, हम इंटरचेंज कर देंगे, बदल देंगे। क्लियर है भाई? देखिएगा अब इसके बाद देखिए क्या होता है। यहाँ पर देखेंगे पहला क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर दिया हुआ है, जो हम अपन नंबर्स लिखा देंगे नाइन प्लस टू दोस्तों करेंगे, नाइन प्लस टू करेंगे कितना आ रहा है दोस्त, इलेवन आ रहा है। क्या आ रहा है, इलेवन आ रहा है ना, तो इलेवन आ रहा है तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इंटरचेंज कर देंगे। इंटरचेंज करेंगे जो हमारी सीरीज जो बन जाएगी वो क्या बन जाएगी दोस्तों, यहाँ पर जाएगा टू सेवन एंड नाइन, ठीक है। देन नौ और आठ को जोड़ेंगे दोस्तों, नौ और आठ कितना होता है, सत्रह होता है, सेवनटीन होता है, तो ये भी हमारा सेवनटीन क्या एक ऑड नंबर है। देन यहाँ पे हम क्या करेंगे, नौ के प्लेस पर हम आठ को लिखेंगे, देन तीन तो वैसे उतार देंगे और यहाँ पे आठ के प्लेस पर क्या आ जाएगा, नौ आ जाएगा। क्लियर है, ठीक। ऐसा दूसरे कलर का पेन यूज करता हूँ मैं तो क्लियर होगा, ठीक है। कलर थोड़ा चेंज कर देता हूँ एंड देखिए ध्यान से सुनिएगा क्वेश्चन को, ठीक है ना। हम्म देखिए अब यहाँ पर दोस्तों क्या है, देखिएगा आठ, तो यहाँ पर नौ पाँच कितना होता है दोस्तों होता है ना, आठ, सॉरी आठ और पाँच, आठ और पाँच दोस्तों होता है थर्टीन, तेरह होता है, और तेरह भी हमारा क्या है, ऑड नंबर है। देन हम यहाँ पे क्या करेंगे, फाइव और एट को रिप्लेस कर देंगे आपस में। देन यहाँ पर आ जाएगा फाइव, यहाँ पर तो नाइन ऑलरेडी पहले लिखा हुआ है। देन यहाँ पर हम कर लेंगे एट, ठीक है। इसके बाद देखेंगे आठ और तीन कितना होता है दोस्तों, ग्यारह होता है, तो ग्यारह भी हमारा ऑड नंबर है। देन यहाँ पर थ्री आ जाएगा, ये सिक्स अपने प्लेस पर आएगा और एट हम लोग यहाँ पर रख देंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर six plus two, six plus two दोनों को ऐड करेंगे, आपको रिजल्ट मिलेगा एट। क्या मिलेगा दोस्तों, रिजल्ट मिलेगा आपको एट। एट जो हमारा क्या है, ये एट हमारा सम है, ठीक है, मतलब कि क्या है, इवन नंबर है। देन यहाँ पर क्या कर लेंगे, सिक्स के प्लेस पर आपका टू आ जाएगा, देन यहाँ पर आपका आ जाएगा सिक्स आ जाएगा। देन लेकिन क्या होगा, जो नाइन है, नाइन के प्लेस पर हम क्या रख देंगे दोस्तों, एट को, किसको रख देंगे, एट। अब ये मत सोचेगा कि सर ने छः दो आठ को जोड़कर आठ रख दिया, क्योंकि यहाँ दोस्तों कहा गया है कि अगर क्या आएगा सम उनका, अगर पहली और अंतिम डिजिट को ऐड करने पर उनका जो सम होगा वो कैसा होगा दोस्तों, देखो इवन, इवन होगा तो हम क्या करेंगे, मिडिल डिजिट को क्या कर देंगे, उनको क्या करेंगे, एट से इंटरचेंज कर देंगे, एट से रिप्लेस कर देंगे, ठीक है, मतलब उस मिडिल के प्लेस पर एट लिख देंगे। देन हमने क्या लिख दिया टू एट सिक्स, क्लियर है ना। तो ये मत सोचिएगा कि छः दो आठ वाला आठ लिखा है, ठीक है। इसके बाद छः पाँच ग्यारह, देन यहाँ पे क्या आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा, थ्री अपने प्लेस पर रहेगा और यहाँ पर आ जाएगा दोस्तों कितना, पाँच आ जाएगा। तो हमारे पास जो सीरीज दोस्तों बनी है वो सीरीज मिलकर हमें क्या बनी है, देखिए मैं सीरीज यहाँ पर लिख देता हूँ। जो हमारी जो इस कंडीशन को मैंने चेंज किया है तो सीरीज हमारे पास मिली है, पहले लिखा है टू सेवन नाइन, देन लिखा है एट थ्री नाइन, फिर देखेंगे आगे लिखा हुआ है फाइव नाइन एट, देन आगे लिखा हुआ है थ्री सिक्स एट और देखेंगे two eight six and last जो नंबर हमारा है वो कितना है सिक्स थ्री फाइव। अब यहाँ पे कह रहा है कि सबसे कम कौन है, सबसे कम, सबसे कम आपको दिख रहा होगा क्या, देखेंगे ये नंबर है, सबसे कम नंबर दोस्तों क्या है two seven nine, two seven nine है। अब लेकिन बहुत से स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं, सर टू सेवन नाइन तो ठीक है चलो मिल गया, सबसे छोटा अंक है, लेकिन ऑप्शंस पर तो मिलते नहीं है, ऑप्शंस पे तो हमें ये आंसर मिलते ही नहीं है। अब क्या किया जाए बताओ भाई, अब यहाँ से बड़ी दिक्कत आ गई। तो जब दोस्तों यहाँ पर देखो क्या है, इसका जो आंसर होगा, आप कंफ्यूज देखो यहीं पर दोस्तों कंफ्यूज होते हैं स्टूडेंट्स, लेकिन आप ये देखो ना ये जो टू सेवन नाइन जो आपका रिजल्ट आया है ये कौन से नंबर को चेंज करके आया है, तो कौन से नंबर को चेंज करके आया है दोस्तों, ये नौ सौ बहत्तर को चेंज करके आया है। देन जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा नाइन सेवन टू, ये ई नंबर हमारा राइट हो जाएगा। क्लियर है भाई, ठीक है, समझ बात आ गई। तो इस तरह से क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, बहुत आराम से मैं समझा रहा हूँ इसीलिए क्योंकि ज़्यादा ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, और पाँच नंबर बहुत आसानी से मिलते हैं, ठीक है ना, क्योंकि पाँच नंबर इसके हो गए, पाँच नंबर सिलोजिज्म, पाँच नंबर इनक्वालिटी, ठीक है। तो पंद्रह नंबर आपके पास ऐसे मिल सकते हैं, आप जो ईजिली कर सकते हैं ऐसे क्वेश्चंस को सात से छः से सात मिनट में आराम से कर सकते हो। केवल क्या स्पीड एंड प्रैक्टिस की जरूरत पड़ेगी आपको, बाकी समय आपको देना है क्या, पजल को देना है। अगर दो पजल भी सॉल्व कर लेंगे तो भी आपके आराम से आसानी से आप 25 प्लस पे नंबर पर पहुंच सकते हैं। देन एक एक नंबर के जो आपके ऑर्डर रैंकिंग हो गया, डायरेक्शंस हो गया, इसके क्वेश्चंस आते हैं <coughs> तो वो भी आराम से कर सकते हैं, ठीक है। चलिए इसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, यहाँ पर देखिएगा तो ये समझ आ गई, इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, नौ सौ बहत्तर हो जाएगा, ठीक है। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या कह रहा है, देखो यहाँ पे क्या कह रहा है कि what would be the third highest number obtained after subtracting two from every odd digit, odd digit of then given sequence and adding one, okay, to every even digits of the given sequence and then interchange the first digit with a third digit. तो क्या कह रहा है दोस्तों, यहाँ पे कह रहा है कि यदि दिए गए अनुक्रम के प्रत्येक विषम अंक में से दो घटा दिया जाए, कितना घटाना है, प्रत्येक जो ऑड ऑड नंबर मिलेगा, विषम अंक मिलेगा, उसमें दो घटाना है, और उसी प्रकार क्या है जो सम अंक है आपका, जो इवन नंबर है दोस्तों, उसमें एक ऐड कर दिया जाए। तो इसके बाद क्या करना है, और फिर क्या करना है, पहले अंक ठीक है, इसके पहले और तीसरे अंक से बदलने के बाद प्राप्त होने वाली तीसरी सबसे बड़ी संख्या क्या है? तो हम पहले और तीसरे वाले को क्या करेंगे, आपस में रिप्लेस कर देंगे। देन इसके बाद हम चेक कर रहा है कि तीसरी सबसे बड़ी संख्या कौन सी बन रही है। क्लियर है? देखो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पर सीरीज लिखते हैं। जो हमारी पीछे सीरीज जो हमारी जो क्वेश्चन में दी गई थी वो सीरीज कुछ इस प्रकार थी, नौ सौ बहत्तर, ठीक है, देन नौ सौ अड़तीस, आठ सौ पंचानवे, आठ सौ पंचानवे के बाद देखेंगे लिखा हुआ है आठ सौ तिरसठ, आठ सौ तिरसठ के बाद देखिए लिखा था छः सौ बानवे, देन लास्ट हमारा था पाँच सौ छत्तीस। ठीक, ये हमारी से दोस्तों क्वेश्चन सीरीज है। देखोगे आप इस प्रकार लिखा हुआ है, ये देखिए लिखा हुआ है ना, ये लिखा हुआ है, तो मैंने यहाँ पर दोबारा वहाँ पर पुट कर दिया है। ठीक है, यहाँ पर लिख दी मैंने। अब इसको हमें इंटरचेंज करना है दोस्तों, ठीक है ना, अब इसको इंटरचेंज करना है हमें। अब जैसी जैसी कंडीशन बोल रहा वैसे वैसे तो सॉल्व करना होगा भाई, जैसी जैसी कंडीशन बोल रहा वैसे ही सॉल्व करना होगा ना। ठीक है, तो देखेंगे अब यहाँ पे हमसे क्या कह रहा है कि प्रत्येक जो विषम अंक है उसमें क्या करना है दोस्तों, दो घटाना है और इवन वाले में हमें क्या करना है, एक जोड़ देना है। और इसके बाद पहले और तीसरे को क्या कर देना है, उनको रिप्लेस भी कर देना है, इंटरचेंज भी करना है। देखो यहाँ पर पहला पहला डिजिट क्या है, नाइन, और नाइन हमारा कैसा है दोस्तों, ऑड है। ठीक है, एंड टू हमारा कैसा है, इवन। तो हम टू में क्या करेंगे दोस्तों, प्लस वन कर देंगे। देन इसको क्या कर लेंगे, नाइन के प्लेस पर, और नाइन में माइनस टू करके क्या कर देंगे, टू के प्लेस पर लिख देंगे। देन ये भी हमारा क्या है, देखो फाइव है ना, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, माइनस का क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। मतलब कि प्रत्येक जितनी आपको विषम संख्या मिलेंगी सब में माइनस टू करना है, लेकिन पहले और तीसरे को आपस में रिप्लेस कर देना है। देन यहाँ पे क्या होगा, टू प्लस वन हो जाएगा। देन यहाँ पे आपका थ्री आ जाएगा और सेवन लिखा हुआ है, सेवन में आप क्या करना, टू माइनस करेंगे क्योंकि ऑड है ना, सेवन टू करेंगे कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। यहाँ पे नाइन है तो कितना हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। तो देखिएगा हमने नाइन सेवन टू मतलब नौ सौ बहत्तर में ये जो कंडीशंस थी लगाई, तो कंडीशंस मिलने पर हमें क्या मिला, तीन सौ संतावन मिला। ठीक है ना। इसके बाद देखिएगा यहाँ पे नौ सौ अड़तीस लिखा है, नौ सौ अड़तीस लिखा है तो यहाँ पर हमारा क्या है, आठ है। आठ भी क्या करना है दोस्तों, एक ऐड करना है। देन यहाँ क्या हो जाएगा, नौ हो जाएगा। इसके बाद देखोगे थ्री है, थ्री माइनस टू करो कितना, वन, वन, वन बचेगा। देन नाइन माइनस टू करो कितना बचेगा दोस्तों, सेवन बचेगा। क्लियर हो गया। देन इसके बाद देखोगे आठ है, यहाँ पर कितना है, पाँच। जब यहाँ पर पाँच दिया है और यहाँ पर नौ भी है, तो इन दो नौ पाँच में माइनस टू होना है और आठ में क्या होना है, प्लस वन होना है। तो फाइव माइनस टू करोगे दोस्तों यहाँ पे कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। नाइन माइनस टू करोगे सेवन आ जाएगा, और एट में प्लस वन करो क्योंकि ये इवन है, देन हो जाएगा सेवन थ्री सेवन नाइन, तीन सौ उन्यासी हो जाएगा दोस्तों डिजिट। ठीक है ना। इसके बाद देखोगे आठ सिक्स आठ छः तीन, देन यहाँ पे तीन क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा क्योंकि माइनस टू करेंगे, सबको पता है भाई, इसीलिए बता रखा है मैंने बार बार कंडीशन तो अब मैं बताऊंगा नहीं क्योंकि सामने आपकी कंडीशन लिखी हुई है। देन आठ और छः हमारे दोस्तों कैसे हैं, ये है इवन नंबर। ठीक है ना। तो यहाँ पे दोस्तों क्या हो जाएगा देखेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा सिक्स है, देन यहाँ पे क्या हो जाएगा प्लस वन करेंगे सेवन हो जाएगा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा एट हो जाएगा, तो एट सेवन नाइन हो जाएगा। देन इसके बाद देखेंगे क्या है सिक्स है और ये टू है, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा थ्री, यहाँ माइनस टू करेंगे सेवन हो जाएगा, और यहाँ प्लस वन करेंगे तीन सौ सत्तर हो जाएगा, ठीक है ना। देन इसके बाद देखेंगे यहाँ पर सिक्स है तो प्लस वन करेंगे, देन यहाँ पर थ्री है दोस्तों, क्योंकि ऑड है तो माइनस टू करना है तो वन बचेगा, और फाइव है यहाँ माइनस टू करोगे थ्री बचेगा, सात सौ कितना हो गया तेरह। देन इतना कंडीशन मैंने कर दी। अब क्या कह रहा है, तो तीसरी सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, तो देख लीजिए भैया तीसरी सबसे बड़ी संख्या, पहली संख्या कौन सी दोस्तों, पहली संख्या आपकी कौन सी दिख रही है सबको, पहली संख्या तो ये हो गई सबसे बड़ी, दूसरी कौन सी हो गई ये हो गई, देन तीसरी कौन सी है भाई बताइए, ठीक है ना, ठीक, थर्ड हाईएस्ट, थर्ड हाईएस्ट हमें देखना है, ठीक है, तो कौन सी होगी देख लीजिए, देखेंगे एक मिनट देखेंगे, अच्छा देख हाँ यहाँ यहाँ देखिए, ठीक है, पहली कौन सी होगी, सॉरी पहली तो आपकी होगी नौ सौ सत, नौ सौ सत्रह होगी, सॉरी पहली नौ सौ सत्रह होगी, ठीक है, दूसरी आपकी कौन सी होगी सात सौ तेरह, और तीसरी कौन सी होगी आपकी थ्री सेवन नाइन होगी, ठीक है, हाँ थ्री सेवन नाइन हो जाएगी, ठीक है, तीसरी कौन सी आएगी थ्री सेवन नाइन हो जाएगी दोस्तों। देन थ्री सेवन नाइन हमारा क्या हो जाएगा, ये आंसर थ्री सेवन नाइन आया, लेकिन अब ये थ्री सेवन नाइन तो आपको दोस्तों यहाँ पर मिलेगा नहीं, ऑप्शंस पे नहीं मिलेगा। अब लेकिन ये देखिए कि आपने जो थ्री सेवन नाइन आया है वो किस ऑप्शंस को चेंज करके आया है। देन के देखेंगे थ्री सेवन नाइन किसके प्लेस पर लिखा हुआ है एट नाइन फाइव, आठ सौ पंचानवे। देन इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आठ सौ पंचानवे। क्लियर हो गया, <coughs> ओके। देन आंसर क्या हो जाएगा आठ सौ पंचानवे। तो जैसी जैसी कंडीशन है उस कंडीशन पर हमें बात करना है केवल। क्लियर हो गया। चलिए इसके बाद देखें क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते क्या कहता है दोस्तों, ठीक है। देखो मैं यहाँ पर कुछ क्वेश्चन, मैं जो हमारा क्वेश्चन है उसको मैं रिपीट कर देता हूँ, यहाँ पर लिख देता हूँ मैं। जैसे हमारा क्या था, जो हमारी जो नंबर्स थे कि उनकी जरूरत पड़ेगी, देखो सात सौ बहत्तर, नौ सौ अड़तीस। तो आप लोग दोस्तों क्या करिएगा मैं बता दूं आपको, क्योंकि बार बार वहां पर हम जाके क्वेश्चंस को बार बार जो हमारी जो विंडो होगी उसको बार बार हम आगे पीछे नहीं कर सकते ना। तो आप लोग आप लोगों को एक रफ कॉपी मिलता है, रफ पेज मिलता है ना, ठीक है। तो उस पर क्या कर लेंगे आप लोग, इस नंबर एक पूरी जो क्वेश्चन है उसको आप आप क्या कर लेंगे, राइट डाउन कर लेंगे, तुरंत राइट कर लेंगे। और इसके बाद जो भी कंडीशन उसमें कंडीशन फॉलो करते रहेंगे तो आराम से हम आराम से क्वेश्चन लगा सकते हैं, ठीक है ना। आठ सौ तिरसठ, देन छः सौ बानवे और लास्ट डिजिट नंबर क्या है हमारा पाँच सौ छत्तीस, ठीक है। अब दोस्तों इसको हमें देखना को इंटरचेंज करना है, मतलब कि इसको सॉल्व करना है अकॉर्डिंग किसके कंडीशन के, ठीक है, कि क्या कंडीशन हमसे कह रहा है। देखिएगा पहली कंडीशन क्या कह रहा है, if all the digit are arranged in decreasing order from the left to right. कह रहा है क्या, यदि सभी डिजिट को कैसे अरेंज किया जाए दोस्तों, डिक्रीजिंग ऑर्डर, घटते हुए क्रम में, बाएं से दाएं, ठीक है ना, घटते क्रम में अगर बाएं से दाएं लगाया जाए, ठीक है, with the numbers and the and then the numbers thus form are arranged in increasing order from right to left. फिर इसके बाद राइट टू लेफ्ट किया जाए, then watch, uh, then which of the following numbers will be second from the left end. तो लेफ्ट एंड से सेकंड प्लेस पर कौन सा नंबर दोस्तों आएगा, ये हमसे बोल रहा है, ठीक है। अब देखिए कैसे करना है इसको। देखो दोस्तों सबसे पहले क्या किया गया है, इनको लगाया है क्या है, कैसे डिक्रीजिंग ऑर्डर पे, कैसे लगाया गया है, डिक्रीजिंग, घटते क्रम में लगाया गया है, ठीक है ना। तो घटते क्रम में जब लगाएंगे तो सिंपल सी बात है, पहले घटते क्रम में लगाइए लेफ्ट टू राइट हर एक नंबर के डिजिट को। देन आप आओगे यहाँ पर आओगे, देखो 972, तो 972 तो अपने प्लेस पर पहले से पुट है, वो लगा हुआ है। देन यहाँ पे क्या हो जाएगा, 9 आएगा, 9 के पहले क्या आता है दोस्तों, घटेगा 8 आएगा, फिर क्या आएगा, छोटी संख्या 3। देन यहाँ पर सबसे बड़ी संख्या क्या है, 9, उससे बड़ी कितनी दोस्तों 8, उससे छोटी क्या है फिर 5, ठीक है, इस तरह से लिख दिया। देन इसको देखेंगे 863, तो 863 अपने प्लेस पर वैसे ही पुट है, तो हमें यहाँ पर कोई भी इंटरचेंज नहीं करना पड़ेगा। देन यहाँ पर क्या हो जाएगा, 9 6 और 2 हो जाएगा। देन यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, 6 5 और 3, ये हमने इंटरचेंज कर दिया पहली कंडीशन के अकॉर्डिंग, कैसे, लेफ्ट टू राइट, ठीक है ना, लेफ्ट टू राइट। अब हमें किसको यूज करना, अब हमें क्या करना है, अब नंबर्स को दोस्तों यूज करना, नंबर्स को चेंज करना है, नंबर्स को अरेंज करना है कैसे, इंक्रीजिंग ऑर्डर पे from left to right, right to left करना है। क्लियर है। अब कैसे देखो, तो सबसे पहले क्या है, राइट टू लेफ्ट जाना है, बढ़ते क्रम में जाना है। तो सबसे पहले सबसे छोटा नंबर रखेंगे, सबसे छोटा नंबर कौन सा है आपका पास, आपके पास है 655, तो छह सौ पच, सॉरी, छह सौ तिरपन तो अपने प्लेस पर लगा हुआ है, ठीक है। चलिए इसके बाद यहाँ से बढ़ेंगे, इससे, इससे बड़ा नंबर कौन सा है दोस्तों, देखोगे 900 से बड़ा नंबर कौन, छोटा कौन है, 863। देन यहाँ पे क्या हो जाएगा, 863 आ जाएगा। इसके बाद कौन सा आएगा, नौ सौ बासठ, नौ सौ पिचासी, नौ सौ तिरासी, नौ सौ बहत्तर। तो दोस्तों कौन सा आ जाएगा, 863 से बड़ा नंबर कौन सा है, 962 नंबर बड़ा है। 863 से बड़ा कौन सा है, 962 बड़ा है, याद रखिएगा, ठीक है ना। इसके बाद देखेंगे यहाँ पे इससे बड़ा नंबर कौन सा है, इसके इससे बड़ा नंबर हमारा है 972, कौन सा है दोस्तों, 972 नंबर है, ठीक है ना। देन इसके बाद कौन सा है दोस्तों, 983, कौन सा है, 983। और सबसे बड़ा दोस्तों कौन सा है, आप देखेंगे 985, कौन है, 985, ठीक है भाई, ठीक है, समझ में आ रहा है यहाँ पर, ठीक है।
हाँ, तो यहाँ तक समझ में बात आ गई। अब देखिए, अब हमसे क्या पूछ रहा है, तो निम्नलिखित में से क्या है कि बाएं छोर से दूसरी संख्या कौन सी होगी दोस्तों। तो बाएं छोर से दूसरी संख्या कौन सी देखेंगे, नौ सौ तिरासी है कि नहीं। देखिए लेफ्ट, यहाँ लेफ्ट से चलेंगे, लेफ्ट पहली और दूसरी कौन सी है, <coughs> नौ सौ तिरासी। तो यहाँ से जो सेकेंड लेफ्ट आया दोस्तों, ठीक है ना, यहाँ से जो हमें संख्या मिली कहाँ से मिली दोस्तों, second from left end, left end से मिली कौन सी संख्या, नौ सौ तिरासी। लेकिन अब ये देखिए जो नौ सौ तिरासी संख्या है, लेकिन ऑप्शन पे तो नहीं है यहाँ पर, तो नौ सौ तिरासी किसको अरेंज, किसको चेंज करके बनाया गया है। देखो कि नौ सौ तिरासी चेंज किसको किया है दोस्तों, नौ सौ अड़तीस को चेंज करके बनाया गया है। देन हम आंसर जो टिक करेंगे, इन ऑप्शंस पे टिक करेंगे, नौ सौ अड़तीस कहाँ पे दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी। क्लियर हो गया ना। तो ऐसे क्वेश्चंस लगाने, लेकिन क्योंकि कंफ्यूजन यहीं पर होती है कि दोस्तों जब स्टूडेंट्स का आंसर तो आ जाता है नौ सौ तिरासी, लेकिन वो ऑप्शंस पे नहीं मिलता है, आप कंफ्यूज कि यार ये क्या हो गया भाई, ऑप्शंस पे नहीं मिल रहा है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर हम क्या है, इंटरचेंज कर रहे हैं विद कंडीशन, तो कंडीशंस लग रही हैं, तो कंडीशंस जो हमारी बन के जो हमारा रिजल्ट आ रहा है वो तो हमारा एक फाइनली उसको रिजल्ट हम कंप्लीट रिजल्ट नहीं कह सकते ना, वो इनकम्प्लीट होगा। वो कंप्लीट किसके द्वारा हो रहा है, वो हमारा जो, जो नंबर ओरिजिनल जो नंबर दिया गया है, ओरिजिनल नंबर उसके थ्रू होगा ना आंसर। देन हमारा जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, नौ सौ अड़तीस। जो हमारा ओरिजिनल नंबर क्या है नौ सौ अड़तीस, इसको हम इसमें इसमें कंडीशन लगा के हम लाए कितना, नौ सौ तिरासी। समझ बात आ गई। चलिए आगे देखते हैं, नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पर अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर फोर दोस्तों। यहाँ पर देखो कि यहाँ पर भी हम क्या करते हैं, नंबर्स पुट कर लेते हैं, ठीक है ना, तो थोड़ा आसान रहेगा हम लोगों को करने में। देखेंगे जैसा कि लिखा है नौ सौ बहत्तर, ठीक है, और नौ सौ अड़तीस, आठ सौ पंचानवे, आठ सौ तिरसठ और छः सौ बानवे, पाँच सौ छत्तीस, ठीक है। देखिए ये हमारे पास नंबर्स लिखे हैं दोस्तों, ठीक है, इनको हमें इंटरचेंज करना है। अब विद कंडीशन इंटरचेंज करना, जैसी जैसी कंडीशन हमें बोल रहा है वैसे वैसा हमें आंसर देना है। आंसर क्या है, <coughs> क्वेश्चन क्या कह रहा है, if the sum of the highest and the lowest number is divided by the difference of the third highest and the third lowest number. देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है कि हम क्या कर, हमें क्या करना है दोस्तों, <clears throat> highest and the lowest number का क्या करना है, ऐड करना है, उनका सम करना है और उस सम को डिवाइड करना है किससे दोस्तों, उस सम को डिवाइड करना है किससे, the high third highest and the third lowest number से, ठीक है। तो हम लोग को दो काम करने हैं यहाँ पर। सबसे पहला क्या काम करना है दोस्तों कि सबसे पहले जो इस सीरीज में, जो ये आपको सीरीज मैंने लिखी है यहाँ पर, ठीक है, जो क्वेश्चन में आपके सीरीज लिखी होगी, इस सीरीज में सबसे पहले हमें क्या करना होगा, एक हाईएस्ट नंबर ढूंढना होगा एंड लोवेस्ट नंबर ढूंढना होगा, उन दोनों को आपस में क्या करना होगा, ऐड करना है, ठीक है। इसके बाद उसको डिवाइड करना है किससे, किससे डिवाइड करना है, बाय the देखो डिफरेंस, ठीक है। डिफरेंस मतलब क्या है कि थर्ड हाईएस्ट और थर्ड लोवेस्ट, तो थर्ड हाईएस्ट नंबर और थर्ड लोवेस्ट नंबर के डिफरेंस को निकालेंगे, मतलब कि दोनों को माइनस करेंगे, जितना आएगा उसको हम, उससे हम डिवाइड करेंगे किसको, हाईएस्ट और लोवेस्ट नंबर के सम को। देन इसके बाद जितना आएगा आपका डिफरेंस या डिवाइड करने के बाद उसको क्या कर देंगे, आठ से हम लोग मल्टीप्लाई करा देंगे, गुणा करा देंगे, तो हमारा फाइनली रिजल्ट निकल आएगा। बस हमें यही पता करना है कि वो कौन सी संख्या बन के आएगी या भी निकल कर आएगी। कैसे करना है देखिएगा, तो इस सीरीज आपके सामने लिखी हुई है। तो यहाँ पर देखेंगे सबसे जो हाईएस्ट नंबर, पहली कंडीशन के हम लोग क्या लगाएंगे दोस्तों, यहाँ पर हम लगाएंगे हाईएस्ट नंबर। तो सबसे पहले हाईएस्ट नंबर आपके पास कौन सा है देखोगे, सबसे हाईएस्ट नंबर कौन सा है, सिंपल सी बात है नौ सौ बहत्तर, नौ सौ बहत्तर लोगे प्लस इनका सम करना है हमें, क्योंकि इस देखोगे सम लिखा हुआ है आपके सामने, देखोगे स्क्रीन पर सम लिखा हुआ है। देन सबसे लोवेस्ट नंबर दोस्तों कौन सा है, पाँच सौ छत्तीस, ठीक है। तो नौ सौ बहत्तर और पाँच सौ छत्तीस को जब आपस में ऐड करोगे दोस्तों तो आपका आएगा छः दो आठ, ठीक है, पंद्रह सौ आठ आ जाएगा। कितना आ जाएगा दोस्तों, पंद्रह सौ आठ आ जाएगा, वन फाइव जीरो एट। देन इसके बाद हमें दोस्तों क्या करना है, अब दूसरी कंडीशन पर आ जाते हैं हम लोग, क्योंकि डिवाइड करना है किससे, किसके डिफरेंस से डिवाइड करना है, थर्ड हाईएस्ट, तीसरा हाईएस्ट नंबर दोस्तों कौन सा है देखेंगे, आठ सौ पंचानवे है, ठीक है। ये पहली कंडीशन हो गई दोस्तों, ठीक है। दूसरी कंडीशन क्या कह रहा है हमें कि हमें थर्ड हाईएस्ट लेना है, तो कि हमारे पास कितना है आठ सौ पंचानवे, इसको क्या करना है, डिफरेंस निकालना है हमारा कौन सा थर्ड लोवेस्ट, तो थर्ड लोवेस्ट कौन सा है दोस्तों आठ सौ तिरसठ। तो देन आठ सौ तिरसठ जब घटाएंगे कितना आपका आएगा, बत्तीस आ जाएगा। अब ये जो डिफरेंस आया है, ये जो डिफरेंस आया है, अब बत्तीस का भाग हम किसमें दे, किसमें देंगे, डिवाइड करेंगे किससे, पंद्रह सौ जी, पंद्रह सौ आठ को। देन यहाँ पर हम लिखेंगे पंद्रह सौ आठ upon thirty two and multiple किससे कराना है दोस्तों, आठ से कराना है। देन आठ चौको बत्तीस हो गया और चार से आपको डिवाइड कर दोगे आप इसको, तो फाइनली आपको रिजल्ट मिल जाएगा। देखोगे चार तई बारह, चार सत्ते इक्कीस और चार अट्ठाईस, चार सत्ते अट्ठाईस, कितना मिल गया तीन सौ सतहत्तर। देन आप देखेंगे ऑप्शन नंबर डी पर तीन सौ सतहत्तर भी दिया है, three seventy, three seventy seven दिया है। देन आंसर हम पुट कर देंगे थ्री सेवेंटी सेवन। क्लियर है भाई, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चंस बहुत आसान होते हैं दोस्तों, बस थोड़ा सा प्रैक्टिस, प्रैक्टिस कर लोगे दोस्तों, हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड पर टेन परसेंट आपके क्वेश्चंस ये मुश्किल से मुश्किल से तीन से चार मिनट में आराम से सॉल्व कर लोगे, बिल्कुल, ठीक है। देन आगे देखते हैं यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ पर भी हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर देखो इसी सीरीज से कर लेंगे हम लोग, ये सीरीज में लिखी हुई इसी से हम लोग आंसर निकालेंगे। कहता है कि if all the digit, if all the digits Within the number, ठीक है, within the numbers are multiplied to each other, then how many numbers thus followed by the less than 200। कह रहा है क्या कि यदि प्रत्येक नंबर्स का हम क्या करें, आपस में गुणा करें, ठीक है ना, गुणा करने के बाद दोस्तों यहाँ पर पूछ रहा है हमसे कि ऐसे कितने नंबर्स आपको मिलेंगे, कितनी संख्याएं मिलेंगी जो, जो क्या हैं 200 से कम होंगी, ठीक है, हमें ये करना है, ठीक। देखो पहला हमारे पास नंबर क्या है दोस्तों, 972। अब देखिएगा 972 है तो 972 का गुणा आप करोगे, हर एक डिजिट का आपस में करोगे, ठीक है ना। तो सिंपल सी बात है भाई, सात दूनी चौदह, चौदह नौ कितना होता है आपका 126, कितना होता है 126। दूसरी बात देखोगे यहाँ लिखा है क्या, नाइन, नाइन थ्री मल्टीपल एट करोगे, ठीक है ना, नाइन थ्री मल्टीपल एट करोगे दोस्तों तो कितना मिलेगा 216, कितना मिलेगा 216, ठीक है। तो ये तो हो गई हमारी एक ज़्यादा हो गई। तीसरा देखो दोस्तों कितना लिखा है हमारा 895, ठीक है। तो क्या करेंगे एट गुणे नाइन गुणे फाइव, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करना है आपको, आठ गुणे नौ गुणे पाँच करना है। जब करोगे ऐसा तो नौ पना पैंतालीस, पैंतालीस अट्ठे आपका हो गया तीन सौ साठ, ये तीन सौ साठ मिला, ठीक है। चौथी संख्या देखोगे, चौथी संख्या दोस्तों क्या है आठ सौ तिरसठ है, ठीक है। तो एट गुणे सिक्स गुणे थ्री इक्वल्स टू छत्रिक अठारह, ठीक है ना, और अठारह छत्रिक अठारह, अठारह अट्ठे कितना दोस्तों तो एक सौ चौवालीस, ठीक है, एक सौ चौवालीस आ जाएगा। देन पांचवा जो, जो आपका नंबर लिखा हुआ है कितना है दोस्तों छः सौ बावन, ठीक है। तो six five multiple two, then पाँच दूनी दस और दस छक्का एक सौ साठ, ठीक तो सही है भाई, दस छक्का साठ, सॉरी, ठीक है, ये साठ आएगा केवल, ठीक है। छः दूनी बारह, बारह पंचे साठ, अठारह साठ हो गया, सिक्सटी आएगा ओनली। एंड सिक्स जो डिजिट आपका दिया गया है दोस्तों वो कितना है देखेंगे पाँच सौ छत्तीस, पाँच गुणे तीन गुणे छः, तो पाँच तीन पंद्रह, छक्का कितना दोस्तों हो जाएगा नब्बे, ठीक है। तो आपको जो यहाँ पर दोस्तों नंबर मिल रहे हैं, ठीक है, तो ऐसी कितनी संख्याएं हैं जिनको हम आपस में गुणा करा दें और कितने वो 200 से कम होगी। पहली नंबर कौन सी दोस्तों एक, देन ये होगी नहीं, ये है नहीं, देन कौन सा हुआ दो, तीन एंड चार, कितने मिल गए हमें चार। तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। समझ बात आ गई ना। तो इस प्रकार के क्वेश्चन जो इतनी आसानी से हो जाते हैं दोस्तों, आई होप आपको को क्लास में जो मैं अभी पढ़ाया अभी इस वीडियो में बहुत अच्छा लगा होगा और समझ भी आया होगा कि मैंने किस तरह से क्वेश्चन को सॉल्व किया, कंडीशन क्या क्या होती हैं पूरी मैंने डिस्क्राइब कर दी है कंडीशन, तो आसानी से आप समझ सकते हैं। देन हम बात कर लेंगे अब इसके आगे जी और भी कैसे क्वेश्चन आते हैं इसमें, ठीक है, और भी क्वेश्चन की मैं आपको वीडियो बना के दे दूंगा, ठीक है।
तो भैया सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, शेयर भी करिए अपने दोस्तों के बीच में, और लाइक वो तो बनता है दोस्तों, ठीक है। ओके, थैंक यू आप सभी को मेरा, ठीक है।